अब हैकर्स ने आपको कंगाल बनाने का अपनाया है ये नया तरीका वाचसेप यूजर्स हो जाए इसे सावधान वाचसेप पर जालबास फैमिली मेंबर बनकर लोगों को चुना लगा रहा है वो उन्हें अपने मुबाइल फोन खोने के बाने ऐसे भेजने के लिए कह रहे है आईए जानते हैं इसके बारे में साइबर फ्रोड के मामले लगातार बढ़ते जा रहे है और स्कैमर्स लोगों को कंगाल बनाने के लिए नए नए तरीके डुन रहे है ATM कार्ड कैम से लेकर UPI गोटाले तक लगातार स्कैम बढ़ते जा रहे है अब एक और चोकाने वाला नया मामला सामने आया है जिसने हर किसी को हैरान कर डाला है WhatsApp पर चालबास फैमिली मेंबर बनकर लोगों को चुना लगा रहे है और वो उन्हें अपने मुबाइल फोन खोने के बाहने पैसे बेजने के लिए कह रहे है आये जानते हैं इसके बारे में इस गोटाले को H.I.M.U.M. कहा जाता है दोके बास WhatsApp के जरीए लोगों को टार्गेट कर रहे है और उनसे पैसा निकलवा रहे है वो परिवार के सदस्य बनकर संपर्क करते हैं और कहते हैं कि उनको मदद की जरुवत है और वो फोन खोने के बारे में बताते हैं और फिर मदद के नाम पर पैसा मांगते हैं और उस्टेलिया में यह गोटाला काफी चर्जा में है और उस्टेलिया में अब तक इस गोटाले से लोगों को 7 मिलियन डॉलर याने की करीब 57 करोड रुपिये से ज़्यादा का नुक्सान हुआ है तो क्या है ये H.I.M.U.M. स्कैम जाल साज वाटसेप पर परिवार का सदस्य की समझता है और फिर वो पैसे मांगने को कहता है वो यह कहते हुए किसी दूसरे अकाउंट से पैसा मंगाता है कि उसका बैंक अकाउंट सीज हो गया है साइबर फ्रोड से आप कैसे बच सकते है ज्यान रहे कि आप अपना OTP कभी भी किसी के साथ शैर ना करे और परिवार हो या दोस्ट किसी भी अपना डेबिट या क्रेडिट कार्ड पिन और सीवी भी नंबर किसी को न बताए अजान कॉंटेक्ट भारा भेजे गए लिंक पर कभी क्लिक न करे और अनलाइन शॉपिंग के दोरान कभी भी अपनी पेमेंट डिटेल्स वेबसाइट पर सेव न करे अगर कोई कॉल करके आप से आपके बैंक डिटेल्स यूपियाई और अन्य डिटेल्स मांगे तो कभी न दे और कॉल काट दे और अब से लास्ट अगर कोई दूसरे नंबर से मैसेज करे और बताए कि वो आपका दोस्त या परिवार का सदस्य है तो एक बार वेरिफाई कर ले तो बस आज के लिए इतना ही अगर आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो ये वीडि